Welcome dear students, vectors resolution. आप सब टाइटल तो देख सकते हो, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर मैंने लिखा है वेक्टर्स को रिजोल्यूशन। जैसे कि हमारी बच्चों वेक्टर्स की सीक्वेंस चल रही है, उसमें वन बाय वन टॉपिक आ रहे हैं, तो आज के क्लास में वेक्टर्स रिजोल्यूशन बहुत ही बढ़िया शानदार तरीके से हमने टॉपिक कवर किया है। वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स कवर किए हैं। ये टॉपिक को लेके बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, बट इतना मैं श्योर बताता हूं, अगर वीडियो लास्ट तक बच्चों आपने देखा है तो सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे वेक्टर्स रिजोल्यूशन के। Each and every concept cover किए हैं। वेक्टर्स को रिजोल्व करेंगे एक बार टू Dimension में, एक बार थ्री Dimension में वेक्टर्स को रिजोल्व करेंगे। तो वेक्टर्स को रिजोल्व क्या होता है, वेक्टर्स जैसे कि हमने बच्चों लास्ट क्लास लास्ट क्लास में हमने देखा है कि वेक्टर्स एडिशन प्रोसेस देखा था। वेक्टर एडिशन में क्या देखा था, दो वेक्टर्स को हमने ऐड किया था, जिसके यहाँ पे आप सब डायग्राम देख सकते हो आर एक्स और आर वाई। तो हमने दो दो मेथड से एडिशन देखे थे। एक तो क्या होता था बच्चों, वेक्टर्स एडिशन हमने पैरेललोग्राम एंड ट्रायंगल मेथड से देखा, तो नॉर्मल सी बात है सर, आर वाई इधर है तो आर वाई इधर ले लूंगा, तो R X and R Y मिलके मेरे को आर वेक्टर मिलेगा। तो वेक्टर रिजोल्यूशन में क्या होगा बच्चों, ये वेक्टर्स जो आर आपको वेक्टर दिया उसको तोड़ के, इसको तोड़ के दो पार्ट में डिवाइड करना है। एक्स डायरेक्शन में वेक्टर क्या होगा, वाई डायरेक्शन में वेक्टर क्या होगा, बराबर। और तुम लोग को बच्चों फील करवाओ तो मान लीजिए यहाँ पे मेरे पास कोई दिया है कि मेरे पास बच्चों राइट एंगल ट्रायंगल दिया है, राइट एंगल ट्रायंगल दिया है, थ्री है फोर है, तो three and four Pythagoras law के हिसाब से मेरे को नॉर्मल सी बात है सर फाइव आता है। थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का sixteen, sixteen nine twenty five, twenty five का रूट फाइव होगा, बच्चा बच्चा जानता है। अभी आज के क्लास में क्या देखना है बच्चों, ये फाइव आपको दिया होगा, सर्टेन एंगल आपको दिया है, बराबर, ये दिया है, तो इसको हमने स्प्लिट करके मतलब तोड़ के एक्स डायरेक्शन में क्या होगा तो थ्री आएगा, वाई डायरेक्शन में क्या होगा फोर आएगा। एंगल के हिसाब से थ्री ये इसको दो पार्ट में एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में क्या आएगा उसका कंपोनेंट वो देखना है, बराबर। फील आ रही है बात समझ। मान लो आपको 169 आपको दिया है, बराबर, तो इसको ये तोड़ के इसको स्प्लिट कर देना है, दो पार्ट में स्प्लिट कर देना है। और एक्स डायरेक्शन में क्या आएगा, वाई डायरेक्शन में क्या आएगा, ये मान लो आपका 12 आ रहा है तो ये क्या आएगा फाइव आएगा, 12 का स्क्वायर 144, 25, 144 प्लस 25, 169, 169 का रूट क्या आएगा, सॉरी ये क्या होगा 13 हो जाएगा, 13 हो जाएगा। तो उसके हिसाब से वेक्टर्स को रिजोल्व करना है, बराबर। तो टू Dimension वाला देखते हैं, देखो बच्चों Vectors Resolution two Dimension, आपको यहाँ डायग्राम तो मैंने बता चुका हूं। देखो ये आपको यहाँ पे एक्स, एक्स डायरेक्शन में एक्स एक्सिस हमने बनाई, ये वाई बताया, बराबर। तो वेक्टर are आप देख सकते हो, यहाँ पे वेक्टर्स are आपको दिया है, उसको स्प्लिट करना है दो कंपोनेंट में। एक्स डायरेक्शन में वेक्टर कितना हो, क्या होगा, वाई डायरेक्शन में वेक्टर का कंपोनेंट क्या होगा, बराबर। तो नॉर्मल सी बात है बच्चों, आपको यहाँ पे एंगल थीटा दिया है, ये एंगल आपको दिया है, ये एंगल हमारा क्या होगा, 90 डिग्री होगा, बराबर। ये मैंने बनाया है, ठीक है, ये 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो आप देखो कोस थीटा का फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस होगा। तो एक्स डायरेक्शन में पहले फाइंड कर देता हूँ, बेस अपॉन हाइपोटेनस होगा, तो आर एक्स बराबर क्या होगा बच्चों, आर होगा, क्योंकि ये मेरा क्या होगा आर एक्स से ये वाला क्या होगा आर है, तो आर एक्स बराबर क्या बन जाएगा बच्चों, आर कोस थीटा बन जाएगा सर, आर कोस थीटा बनेगा, ये एक्स डायरेक्शन का कंपोनेंट आया वेक्टर आर का, तो सिमिलरली वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या होगा, तो उसमें देखो साइन थीटा बराबर क्या आएगा, तो सामने वाली साइड क्या आर वाई है, डिवाइड बाय क्या आर है, तो आर वाई बराबर क्या बन जाएगा, आर साइन थीटा बन जाएगा। हाँ सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स डायरेक्शन में ये वेक्टर का अगर थीटा एंगल है तो क्या कंपोनेंट बन जाएगा, आर कोस थीटा बनेगा। वाई डायरेक्शन में क्या बनेगा, आर साइन थीटा बनेगा। ये हमने वेक्टर आर को दो पार्ट में स्प्लिट किया, ठीक है। एक्स डायरेक्शन का कंपोनेंट आर कोस थीटा आया, वाई डायरेक्शन का कंपोनेंट क्या होगा, आर साइन थीटा हुआ, बराबर। ये स्केलर फॉर्म में है, अगर यही चीज को मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो देखो हम लोग सब जानते हैं भाई एक्स डायरेक्शन में वेक्टर्स को रिप्रेजेंट करना है तो कौन सी आई कैप से डिनोट करेंगे, वाई डायरेक्शन में रिप्रेजेंट करना है तो जे कैप से डिनोट करेंगे, बराबर। तो यही वेक्टर्स था आर, इसको वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो एक्स डायरेक्शन का कंपोनेंट है वो आर एक्स है, तो आर एक्स को मैं कैसे लिख दूंगा sir, I cap, I cap मतलब वो क्या होगा, एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, और ये R Y plus R Y J cap, तो वाई डायरेक्शन में जा रहा है, तो इस तरह से भी मैं लिख सकता हूं, बराबर बराबर। Vector R equal to R X I plus R Y J, बराबर। नॉर्मल सी बात समझ में आ रही बात सबको, बराबर। इसके लेवल के क्वेश्चन सोल्व करेंगे, आर एक्स बराबर यहाँ पे आर कोस थीटा पुट कर सकते हो, R cos theta I cap plus R sine theta J cap, बराबर। ये सभी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर। तो आर कोस थीटा और आर साइन थीटा, एक दो क्वेश्चन सोल्व करेंगे और क्लियर होगा। देखो बच्चों, और मैं अगर यहाँ पे आपको दो तीन क्वेश्चन में अपने ही तरीके से बनाऊं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये मेरे पास कुछ एंगल दिए, यहाँ पे दिया है, ये राइट एंगल ट्रायंगल में ले लेता हूं, बराबर। चलो पहले ये इधर मेरे एक्स है, ये वाई है, ये वेक्टर मेरे को आर आपको दिया है, ये बराबर दिया है, मेरे को दिया है सर टेन न्यूटन दिया है, बराबर। ये एंगल मेरे को थर्टी डिग्री दिया है, थर्टी डिग्री दिया है, तो इसका एक्स डायरेक्शन में कंपोनेंट कितना होगा, आर एक्स कितना होगा और ये आर वाई कितना होगा। ये आर वाई तो क्या होगा सर, ये भी आर वाई होगा, तो आर एक्स कितना होगा, आर वाई कितना होगा। तो नॉर्मल सी बात है बच्चों, कोस थीटा बराबर क्या आएगा सर, बेस अपॉन हाइपोटेनस होगा, तो कोस थर्टी बराबर क्या होगा, आर एक्स डिवाइड बाय क्या होगा, आर होगा। आर की वैल्यू मेरे को दिया है टेन दिया है, तो आर एक्स बराबर क्या होगा, बन जाएगा सर आर कोस थर्टी बन जाएगा।
कोस थर्टी की वैल्यू कितनी आएगी सर? तो रूट थ्री बाई टू आएगी, और ये आर तो आपको दिया ही है रूट थ्री बाई टू, तो क्या हो जाएगा sir? Five root three newton बन जाएगा, फाइव रूट थ्री न्यूटन बन जाएगा। एक्स डायरेक्शन में सिमिलरली साइन थर्टी की बात करूं तो वो वाई कंपोनेंट बताएगा, आर वाई अपॉन क्या आएगा? आर आएगा। तो आर वाई बराबर क्या बन जाएगा सर? आर साइन थर्टी बनेगा। आर की वैल्यू कितनी दी है देखो तो टेन दिया है, साइन थर्टी की वैल्यू क्या आएगी? वन बाई टू आएगी, तो फाइव न्यूटन आएगा। तो वाई, वाई की डायरेक्शन में फाइव न्यूटन है, तो आर एक्स बराबर अभी क्या आ रहा है? फाइव रूट थ्री आएगा, फाइव रूट थ्री न्यूटन आएगा। ये क्या आया? फाइव न्यूटन है, बराबर। तो ये कंपोनेंट, ये वेक्टर आर को, सॉरी टेन न्यूटन को हमने स्प्लिट करके तोड़ के दो पार्ट में डिवाइड किया। एक डायरेक्शन में फाइव रूट थ्री है और वाई डायरेक्शन में फाइव न्यूटन है। ये एंगल के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर यही चीज को वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो क्या लिख देगा? Vector R equal to five root three x की डायरेक्शन में तो five root three I cap लिखेगा। आई कैप मतलब वो क्या होगा? एक्स की डायरेक्शन में, और ये प्लस फाइव जे कैप मतलब वो क्या होगा? वाई की डायरेक्शन में है। ठीक है, इस तरह से अभी हम रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर हो रहा है तुम लोग को? एक क्वेश्चन अभी देखो यहाँ पे, देखो एक बढ़िया सा क्वेश्चन है। देखो कौन सा क्वेश्चन है सर यहाँ पे? एक क्वेश्चन है बच्चों, 15 न्यूटन है, एफ है 37 from negative x axis, positive x axis नहीं नेगेटिव, मतलब ये आपको एक्स, एक्स मैं बना देता हूं बच्चों एक्स, और ये आपकी वाई, नेगेटिव एक्स एक्सिस मतलब इस तरफ आएगा, बराबर। पॉजिटिव होती तो हमारी ऊपर की इस राइट साइड में तो नेगेटिव इधर, और साथ में क्या मतलब पॉजिटिव एक्स। अब देखो नेगेटिव एक्स और पॉजिटिव वाई मतलब कौन सा होगा? सेकंड नंबर का क्वाड्रेंट होगा सर, यहाँ पे होगा, बराबर। 15 एफ इज 37, अब 37 एंगल बना रहा है, 37 एंगल किसके? नेगेटिव एक्स, मतलब एक्स के साथ पर वो नेगेटिव में, यहाँ पे एंगल बना रहा है 37 बना रहा है, 37 एंगल बन रहा है, 37, ये 37 एंगल यहाँ पे बन रहा है, बराबर। अब देखिए ये एफ की वैल्यू कितनी दिया है तो 15 न्यूटन दिया है, तो ये वाला कंपोनेंट कौन सा होगा? एफ एक्स, एक्स डायरेक्शन के एफ का एक्स कंपोनेंट होगा एक्स की डायरेक्शन में, और ये वाला कंपोनेंट क्या बन जाएगा तो सर एफ वाई की डायरेक्शन में कंपोनेंट बनेगा। तो नॉर्मल सी बात है बच्चों, अभी कोस थीटा का फॉर्मूला लगाएंगे तो कोस 37 बराबर क्या आएगा sir? F x upon F होता है, हाँ सर ठीक है। तो एफ एक्स बराबर क्या आएगा तो एफ कोस 37 हो जाएगा, एफ कोस 37। अब ये तुम लोग को ये ट्रायंगल्स याद रख लो, जरूरत पड़ेगी बच्चा। क्या होगी सर यहाँ पे मान लो 3 दिया है, ये 4 दिया है और ये राइट एंगल साइन, तो 3 के सामने 37 डिग्री एंगल रखना है, 4 के सामने 53 वाला एंगल होगा, और ये क्या होगा राइट एंगल ट्रायंगल 90 डिग्री। अब देखो कोस 37 का फॉर्मूला बेस अपॉन हाइपोटेनस तो क्या आएगा फोर बाई फाइव होगा। एफ की वैल्यू यहाँ पे कितनी दिया है तो 15 दिया है, यहाँ पे क्या आएगा फोर बाई फाइव तो क्या हो जाएगा, ये 12 न्यूटन बन जाएगा। एक्स की डायरेक्शन में क्या होगा, 12 न्यूटन होगा। सिमिलरली देखो यहाँ पे अब देखो ये कोस, ये मेरा एफ वाई होगा, तो ये भी क्या होगा, एफ वाई बनेगा, ये वाला एफ वाई भी बनेगा, बराबर। तो अभी यहाँ पे क्या होगा, साइन 37, क्या करेंगे, साइन 37। अब देखो यहाँ पे साइन 37 वो क्या है, हमको वाई डायरेक्शन का कंपोनेंट मिलेगा, तो एफ वाई अपॉन क्या मिल रहा है सर, एफ मिल रहा है, बराबर, एफ वाई अपॉन एफ मिल रहा है, तो एफ वाई बराबर क्या आएगा, एफ साइन 37 आएगा, एफ वाई बराबर क्या आएगा, एफ साइन 37 आएगा। एफ की वैल्यू कितनी दी है, तो एफ की वैल्यू बच्चों 50, देखो साइन 37 की वैल्यू आप यहाँ से देख सकते हो क्या दिया है, साइन 37 बराबर ऑपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो थ्री बाई फाइव, तो फाइव तो 9 न्यूटन है। तो ये वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या है, 9 न्यूटन, एक्स डायरेक्शन में कंपोनेंट 12 न्यूटन है, बराबर। तो हमको ये represent F in the terms of I और जे कैप। अब देखो एफ वेक्टर्स, उसको फॉर्मूला क्या होगा, F of F X I cap plus क्या होगा, एफ वाई जे कैप होता है। तो एफ एक्स कितना आया मेरा, 12 आई, ये क्या आया 9 जे कैप, ठीक है, ये वेक्टर एफ। क्लियर हुआ तुम लोगों को बराबर, एकदम शानदार तरीके से किया हमने। बच्चा क्लियर हो रहा है, एक बार वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करिए, जितना खुद से करोगे उतना ही मजा आएगा। देखो सिमिलरली दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, magnitude and direction of vector A six I minus eight J. अभी देखो वेक्टर फॉर्म में दिया है, जो लास्ट क्वेश्चन में हमने रिजल्टेंट वेक्टर निकाला था, अभी देखो इसका ये, ये वेक्टर दिया है, उसको वेक्टर फॉर्म में दिया है, तो उसका हम डायग्राम बना के उसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे और डायरेक्शन फाइंड करेंगे। देखो क्या होगा सर बच्चों, ये हमारी एक्स और ये हमारी वाई एक्सिस है, यहाँ पे सिक्स आई मतलब ये एक्स में आगे बढ़ रहा है, एट जे, जे मतलब वाई डायरेक्शन पर माइनस है, माइनस मतलब नीचे जाएंगे, सिक्स आई, तो इधर के मान लो ये हमारा सिक्स है, सिक्स वाला, ये एट मतलब वो इधर माइनस वाले नीचे गया, तो ये दोनों को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूं, बराबर कनेक्ट कर दिया, तो six I minus eight J, तो ये जो मिलेगा वो वाला रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा, six I minus eight J होगा, और अब ये सिक्स आई है minus eight J, minus sign मतलब नीचे जा रहा है और कुछ नहीं, माइनस साइन मतलब नीचे जा रहा है। तो ये वेक्टर्स आपको दिया है, तो क्या दिया है six I minus eight J, तो ये दोनों का रिजल्टेंट वेक्टर क्या मिलेगा यहाँ पे six I minus eight J, बराबर। अब ये एंगल कितना बना रहा है, तो थीटा एंगल बना रहा है, बराबर। अब देखो ए एट जे, तो ये भी क्या होगा, ये इधर इस तरफ भी माइनस है एट जे, तो अब यहाँ पे एंगल कितना मिल रहा है सर, तो 90 डिग्री एंगल मिल रहा है मेरा, 90 डिग्री एंगल। तो पाइथागोरस लॉ लगाओ, ये क्या आएगा सिक्स आई है, ये क्या है एट जे, जे मतलब वो क्या इंडिकेट करे कि भाई डायरेक्शन इंडिकेट करे और कुछ नहीं है। तो हमको यहाँ पे क्या लगाना है पाइथागोरस लॉ, हमको क्या निकल वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड चाहिए, ये क्या उसका मैग्नीट्यूड चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए क्या होगा पाइथागोरस लॉ के हिसाब से ए स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा, तो सिक्स आई का स्क्वायर होगा प्लस क्या होगा माइनस एट जे का स्क्वायर रहेगा, बराबर। एस पर पाइथागोरस लॉ, ये साइड का स्क्वायर प्लस ये साइड का स्क्वायर इक्वल टू ये साइड, हालांकि ये और ये इक्वल होगी क्योंकि सामने पैरेललोग्राम बन रहा है, पैरेललोग्राम के ऑपोजिट साइड इक्वल होगी। सिक्स, सिक्स का स्क्वायर क्या होगा थर्टी सिक्स आई का स्क्वायर, आई यूनिट वेक्टर होता है, यूनिट वेक्टर का स्क्वायर क्या होगा खुद वन हो जाएगा बच्चों, तो वन हो जाएगा। ये क्या होगा सिक्सटी फोर हो जाएगा, ये क्या होगा वन होगा, दोनों का सम करो हंड्रेड आ रहा है, हाँ सर ठीक है हंड्रेड आ रहा है, उसका रूट निकालो तो क्या आएगा टेन आएगा, तो मैग्नीट्यूड क्या है टेन आया, तो एक आंसर तो मिल गया मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड बराबर क्या लिख दे कि मैग्नीट्यूड बराबर टेन आएगा। डायरेक्शन की बात करें तो कितना एंगल बना रहा है, कितना एंगल बना रहा है, डायरेक्शन देखो यहाँ पे एंगल कितना मिल रहा है, तो हमको ये एंगल फाइंड किया तो एंगल, तो यहाँ पे टेन थीटा बराबर क्या आएगा ऑपोजिट साइड अपन हाइपोटेनस, टेन थीटा बराबर क्या आएगा ऑपोजिट साइड अपन हाइपोटेनस, तो ऑपोजिट साइड क्या, अब देखो ये माइनस साइन आपको यहाँ पे मेंशन नहीं करना है, ये ट्रायंगल देखना है बस आपको, ये अलावा ऐसा तो अलग से ट्रायंगल कर बना दो, ये, ये क्या होगा एट होगा, ये क्या होगा सिक्स होगा, तो ये आपको एंगल चाहिए, ये वाला एंगल चाहिए बराबर। तो टेन थीटा बराबर opposite side divide by hypotenuse, tan theta बराबर क्या बन जाएगा सर फोर बाई थ्री बनेगा, फोर बाई थ्री बनेगा। तो अभी देखो वो वाला ट्रायंगल कभी बताइए याद करो तुम लोग बच्चों, ये फोर रहेगा, इस तरफ थ्री रहेगा, इस तरफ क्या होगा फाइव होगा, तो फोर के सामने एंगल क्या बनेगा तो फिफ्टी थ्री बनेगा, तो थीटा बराबर क्या आएगा फिफ्टी थ्री बनेगा। देखो टेन फिफ्टी थ्री बराबर क्या होगा फोर बाई थ्री होगा ना, यहाँ पे टेन फिफ्टी थ्री बराबर क्या आएगा फोर बाई थ्री होगा, तो देखो यहाँ थीटा बराबर क्या मिलेगा फिफ्टी थ्री डिग्री एंगल, तो डायरेक्शन क्या होगी फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री एंगल मिल रहा है बराबर, ये डायरेक्शन भी मिली बराबर, ठीक है, ये अभी समझ में आ रही तुम लोगों को बात बराबर। ये हुआ सेकंड नंबर का क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, रिजोल्व वेट टेन न्यूटन। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन एकदम जोरदार, बहुत सारी पांच से छह रेफरेंस बुक में से क्वेश्चन निकाले हैं, तो तुम लोग क्वेश्चन देखो और वीडियो को पोस्ट करके ट्राई करिए खुद से सोल्व करने की। वीडियो लगातार तो कंटिन्यू चलता रहेगा, पर आपको खुद से ट्राई करना है। देखो resolve weight ten newton in two direction, इतने क्वेश्चन कवर कर लिए, मान लो आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा बच्चों। और फिजिक्स में तो मेन तो न्यूमेरिकल्स ही होता है मेन तो हमारा पार्ट। देखो resolve weight ten newton in two direction which are parallel and perpendicular to slope incline thirty degree to the horizontal, बराबर। अब देखिए डायग्राम आपको यहाँ पे एक स्लोप बन रहा है, कितना एंगल बना रहा है तो 30 degree with the horizontal 10 newton. अब देखो यहाँ पे जो वेट आपका दिया कोई ब्लॉक है मान लो, उसका वेट कितना है 10 न्यूटन है, नीचे की डायरेक्शन में 10 न्यूटन है, एंगल कितना होता है सर 90 डिग्री एंगल होगा, तो ये पाइस पर पाइथागोरस लॉ के हिसाब से क्या होगा 60 डिग्री बन जाएगा। तो ये एंगल, ये वाला कंपोनेंट, इसको कौन सा कंपोनेंट कहेंगे, परपेंडिकुलर कंपोनेंट है, ठीक है। वेट का ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, परपेंडिकुलर कंपोनेंट, और ये क्या होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ठीक है। अब देखो ये 60 दे क्या बनेगा, 30 डिग्री बनेगा, 30 डिग्री बनेगा। <coughs> तो 10 का इस डायरेक्शन का कंपोनेंट हमको निकालना है। तो देखो जो हमारा कोस वाला तुम लोग को याद रखना है, तुम लोगों को कोस की बात करूं, देखो अगर मान लो ये हमारा 10 न्यूटन है, तो जिसके साथ एंगल बनाएगा वो वाला क्या बन जाएगा, कोस थीटा बनेगा, वो वाला क्या बनेगा, कोस थीटा, और दूसरा क्या बनेगा, साइन थीटा बनेगा, बराबर। और फील करवाओ, देखो अगर भाई ध्यान दो इधर, ये वैसा मेरे पास फोर्स एफ है, ये ऊपर थीटा एंगल है, तो ये वाला क्या बनेगा, कोस थीटा बनेगा, ये वाला क्या बन जाएगा, साइन थीटा बनेगा, ये वाला एफ कोस थीटा बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा, एफ साइन थीटा बनेगा, बराबर। अब देखो कोई मेरे पास ऐसा है सर फोर्स, ये मेरा थीटा दिया है, तो इसका ये मान लो एफ है, तो ये क्या बन जाएगा, एफ कोस थीटा बनेगा, ये वाला क्या बन जाएगा, एफ साइन थीटा बनेगा। तो सिमिलरली अभी देखो यहाँ पे वही चीज को आपको तुमको लेके आ रहा हूं कि सर 10 न्यूटन है बच्चों, ये एंगल मेरा थीटा ये 30 डिग्री, तो इसके साथ ये परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट क्या बनेगा, कोस बनेगा, और दूसरा वाला कंपोनेंट क्या बनेगा, साइन थीटा बनेगा। तो वेट का परपेंडिकुलर कंपोनेंट 10 का क्या आएगा, कोस 30 डिग्री, ये क्लियर होना चाहिए, 30 तो 90, ये परपेंडिकुलर तो 90 30 120, इसमें तीनों एंगल्स का सम 180 होता है तो 60 डिग्री बनेगा, ये 60 बनेगा तो ये कितना बन जाएगा, 30 डिग्री बन जाएगा। तो 10 कोस 30, कोस 30 की वैल्यू बोलो भाई क्या आएगी, रूट थ्री बाई टू आएगी, तो आंसर क्या आएगा, फाइव रूट थ्री न्यूटन आएगा। हाँ सर ठीक है, परपेंडिकुलर कंपोनेंट फाइव रूट थ्री आए। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करूं तो क्या आएगा, 10 साइन 30 आएगा, साइन 30 की वैल्यू क्या आएगी बच्चों, वन बाई टू, तो क्या बन जाएगा, फाइव न्यूटन बनेगा, बराबर। तो दो आंसर आ गए, ये हमारे परपेंडिकुलर फाइव रूट थ्री और ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मतलब दो लाइन किया हॉरिजॉन्टल क्या, बराबर। Two direction which are parallel, parallel या परपेंडिकुलर कह सकते हो, हॉरिजॉन्टल या पैरेलल दोनों इक्वल है, बराबर। फाइव न्यूटन क्लियर अभी, बराबर। अब देखो एक क्वेश्चन है वो खुद से करिए, मजा आएगा। देखो जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, ये तो बहुत बढ़िया शानदार, तो ये क्वेश्चन कर लिया मतलब समझे Vector Resolution टू डी के सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए, बराबर। अब देखिए सिक्स न्यूटन आगे बढ़ रहा है। यार डायग्राम है, इसको मान लो बच्चों एफ वन फोर्स दिया, क्या दिया एफ वन मैंने दे दिया, इसको क्या दे दिया सर एफ टू दे दिया, इसको क्या दे दिया बच्चों एफ थ्री दिया, ये न्यूटन है हमारे पास सब एफ थ्री है, बराबर, ओके। अब ये वाले में तुम लोग को रिजोल्व करना है एक्स की डायरेक्शन में और वाई की डायरेक्शन में, बराबर। तो देखो जिसके साथ जो, जो एक्सिस के साथ जो फोर्स एंगल बना है वो क्या होगा, एक्स डायरेक्शन एक्स कंपोनेंट होगा और दूसरा वाला वाई कंपोनेंट होगा, बराबर। तो अब देखो पहले मैं सबसे एक्स की यहां पे बात करता हूं, एक्स की देखो तो ये वाला इधर मैं बताता हूं, देखो ये वाला एंगल्स, ये मेरा सेंटर पॉइंट ओ मान लो, इधर मैं बता देता हूं, इधर ये वाला ओ पॉइंट है, ओके। अब देखो सिक्स न्यूटन है, एक्स के साथ थर्टी डिग्री एंगल बनाएगा तो ये वाला कंपोनेंट क्या बनेगा एफ वन कोस थर्टी, और ये वाला क्या बनेगा एफ टू कोस फोर्टी फाइव बनेगा, एफ टू कोस फोर्टी फाइव बनेगा। और ये वाला क्या बनेगा एफ वन इस तरफ कोस थर्टी है तो इस तरफ क्या आएगा एफ वन साइन थर्टी होगा, और ये वाला क्या बनेगा एफ टू साइन फोर्टी फाइव बनेगा। तो पहले मैं एक्स की बात कर रहा हूं, देखो तो एक्स में एफ वन की बात करूं, यहां पे ये डायग्राम बनाओ, एफ वन मतलब ये six cos thirty, six cos thirty plus, ये समझ में आ रही बात तुम लोग को, सिक्स कोस थर्टी तो इसके ऊपर three root two cos forty five, तो three root two cos forty five. अब ये पॉजिटिव एक्स के आ गया आंसर आ गया दोनों। अब नेगेटिव में देखो इस डायरेक्शन का कोई कंपोनेंट हमको निकालना ही नहीं है क्योंकि ये तो एक्स में है, पर नेगेटिव में डायरेक्शन हमने थ्री रूट थ्री इधर लिया, ठीक है। अब देखो तो यहाँ पे एफ एक्स में कितना नेट आंसर आएगा, देखो six cos thirty, six cos thirty plus three root two cos forty five minus, minus क्यों करें क्योंकि इस ये अगर ये डायरेक्शन मैंने प्लस लिया तो इस तरफ क्या होगा माइनस होगा, तो थ्री रूट थ्री आएगा। कोस थर्टी की वैल्यू क्या आएगी sir root three by two होगी बच्चों, और यहाँ पे क्या आएगा three root two cos forty five क्या आएगा वन बाई रूट टू आएगा, ये माइनस थ्री रूट थ्री। देखो ये क्या आएगा थ्री, तो three root three, three, three root three. अब ये देखो ये कैंसिल होगा, थ्री न्यूटन है, तो एक्स के रिजल्टेंट फोर्स बराबर। तो आपको देखो यहाँ पे एफ एक्स, एफ एक्स हमारा क्या आंसर है, एफ ऑफ एक्स बराबर आएगा थ्री न्यूटन है, थ्री न्यूटन है बराबर, एफ ऑफ एक्स बराबर थ्री न्यूटन है। ये क्लियर हो रहा है तुम लोग, एफ ऑफ एक्स बराबर क्या है थ्री न्यूटन है। तो similarly net force on x direction three newton है। तो same way net force on Y, ये मैं हटा रहा हूं बराबर। अब देखो अपने पास स्पेस की कमी नहीं है, एटलीस्ट थोड़ी मैं हटा रहा हूं, पर सेम वे में ये चाहिए net force on Y direction. अब देखो Net force on Y Y direction. अब देखो ये वाला कोस था, ये वाला क्या बन जाएगा, साइन बनेगा। तो इस ऊपर की डायरेक्शन में देखो क्या बन रहा है यहाँ पे, तो सिक्स साइन थर्टी बनेगा बच्चा। अब देखो नीचे की डायरेक्शन में क्या बनेगा, देखो ये वाला कोस है तो ये वाला क्या बन जाएगा, साइन बनेगा सर, तो three root two sine forty five. ये तो एक्स की डायरेक्शन में हमको इसको लिखना ही नहीं है, ऊपर माइनस नीचे ऊपर साइन थर्टी क्या आएगा, वन बाई टू बन जाएगा, वन बाई टू बनेगा तो सर थ्री न्यूटन बनेगा बच्चों। ये क्या बनेगा, three root two sine forty by one by root two, तो सर दोनों छम छम हो रहा है यहाँ पे। देखो ऊपर भी थ्री न्यूटन नीचे भी थ्री न्यूटन, आपस में एक दूसरे को मार देंगे तो एफ फाइव बराबर क्या आएगा, जीरो न्यूटन है, वाई डायरेक्शन में लग ही नहीं रहा है। तो इसमें नेट फोर्स, नेट फोर्स कितना आएगा, नेट फोर्स बच्चों आएगा, अगर वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो एक्स डायरेक्शन में थ्री आई और वाई डायरेक्शन में जीरो जे, अगर इसको लिखो नहीं तो भी चलेगा, जीरो मतलब जीरो जे मतलब कुछ लिखने की जरूरत नहीं, पर हमने लिख दिया three I plus zero J. Find the magnitude and resultant force acting on the grain, बराबर इस सेंटर, मतलब इस सेंटर में हमको फाइंड करना है नेट फोर्स, बराबर। और इसको मैग्नीट्यूड में लिखिए तो ये बराबर क्या है, थ्री न्यूटन बस, उसकी डायरेक्शन क्या होगी इस डायरेक्शन में, बराबर। ठीक है, अभी क्लियर हो रहा है तुम लोग को, बराबर।